हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू इडूसीर सेंटर आपका एक्जाम के लिए ओनली वान डेस लेफ्ट है और इसमें मैं लास्ट मॉमेंट आपको कुछ टीप्स देना चाहता हूँ और कुछ इंपोर्टन इंफोर्मेशन देना चाहता हूँ विफोर गूइंग टू दा एक्जाम है टाम and कंदिशन लिखा होगा ना वह सारा चीज आप पर ही है एक बर तो इसमें सारा में एक्जा है व्याला चीज आपको एक्जाम हॉल में फॉलो करना परेगा है तो यह डंमींट कर आपकर मैंड़िय। एंधर करने नहीं देंगे फिर एक आपकी पास पेन होना चाहिए ब्लैक या ब्लू पैन में प्रिव्यार करता हूं आप ब्लेक पेन लेके आई है क्योंकि ब्लेक पैन में ज्यादा अच्छा होता यह ओम फिल करने के लिए और एक आप रिस्ट वास लेक आए जो हाध घरी हो जब एक्जाम आपका टाइम का खेल होता है तो इसमें टाइम मेंटेन करके चलना पड़ता है तो इसलिए एक घरी लेके आई आप तो उसकी बाद हम देखेंगे ओएमर शीट बहुत इंपोर्टन यह है जो एमर शीट फिल करोगी ना तो आप बेरी क्यारफुली आप ओएमर शीट फिल करोगी जैसे आपका जैसे रूल नंबर होगा ना जो फास्ट टाम एक्जम देने जा रहा है ना तो उसके लिए थोड़ा दिक्कत हो सकता है कोई भी आपको डाउट होगा ना उसको पूछ लेना कोई भी डाउट हो वह आपको बता देंगे यह जो आपका वह मर इसमें और वाऑट नर्वी उसमात करिना चुक्त होएंन वाटन नहीं है तो यह सारा अना बो बहुत केरफुली करना को आपको और रूल नम्बर है रूल नम बर तो और क्यारफुली पर जैसे यह रूल नमबर है ना इसका रोल नमबर देखिए 701 1511 003629 यह ख live तो जो फास्ट टाइम एक्जम देने जा रहा है वो देख लिए जैसे पहले वाला नमबर है थ्री है ना तो इसमें थ्री में इसमें सर्कल किया है फिर नेक्स टो नमबर है जीरो तो इसमें जीरो में सर्कल किया है फिर उसकी बात नेक्स नमबर है वान तो वान में सर्कल किय तो फाइब में सर्क्लिक्या फिर वान है तो यह चीज क्यारफुली करना अगर कोई भी डाउट होगा तो वहां का इंप्लिजेटर को पूछ लेना वो बता देंगे आपको फिर सेंटर कोट भी उसी तरह फिल करना है तो वह सारा चीज आप फिल करना देखके और यहां पर के 15-minute time होगा आपकी पास यह फिल करने के लिए तो बहुत ध्यान से आप इसको कर पाओगे कोई प्रोब्लम नहीं है इसमें फिर देखिए फिर आपका जो कुछिन से ना आपका जो कुछिन पेपर दिया दाएगा जब आपका एक्जम शुरू होगा तो यह कुछिन को बहुत क को फिल क्या हूं कि मैं पूरा अगर कुछिन ठीक नहीं पर आओ ना तो कोई भी मुझे सिली मिस्टिक हो जाता है और बात में मैं उसको लिए बहुत रिग्रेट फिल करता हूं तो इसलिए आप कुछिन को बहुत ध्यान से परिए फिर उसकी बाद कुछिन का एंसर तो जो भी कुछिन राइट है ना उसमें आप इसे वो सार्कल को राउंड करना लेना लेकिन इसमें एक कुछिन के लिए दू सर्कल को राउंड करोगी तो वो कुछिन कैंसल हो जाएंगे तो एक ही question के लिए एक ही circle round करना है और जो correct answer होगा उसी को करना है और इसमें negative marking नहीं है तो आपको जो भी नहीं आता है उसको भी last में करके आए मत किजिए रहास में जो जो आपको आता है खाली उसको किजिए फिर लास्ट में जो नहीं आता है उसको में मत करने को सब्सक्राइब करने के केसे करना के जैड़ी एनौल्ड एक गारे चलू एक कुष्यी ने एक तो आपको इसको time manage करके चलना परेगा तो इसके लिए आप क्या करोगे तो जैसे यह ओमर शीट है यहाँ पर आपको 150 कुशन दिया दाएगा ना पहले मान के चलो आपका चाइल डपलोपेंट पैटागोजी सब्जक्ट ना में तो आपको हमेशा बोलोंगा कि आप हमेशा च पैटागोजी आएंगे वह आप इसली कर पाओंगी में वी जब टेट एक्जम देने जा गया था ना तो मैं चाइल्ड डपलोपेंट पैटागोजी पहले किया था और इसमें और एक चीज़ आप कर सकते हो मेरा सिम्पल ट्रिक्स था में पहले क्या करता था यह जो चाइल पहले वान से लेके मैं 30 तक को करता था फिर उसकी बाद जब 30 मेरा कोशन हो गया था कोशन पैपर में तो फिर यहां आके मैं इसको सार्कल करता था इसमें मेरा टाइम सेफ हो जाता था क्यूंकि अगर आप एक कोशन किया फिर आगे यहां आके एक सार्कल करोगी फिर दो न और यह गलती मत करना कि आप एक से लेके 150 तक पहले करोगी फिर OMR में आके करोगी यह गलती कभी मत करना आपको अगर करना है तो एक-एक सब्जक्त ले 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 ना सागोज आप साइल डबलोमेंट पैटागोजी ले रहा हो 30 कुछिन कर रहा हो फिर आके इसमें सार्कल कर तो जो जो आपको नहीं आता है स्ट्रोर देना फिर दुसरे सिट में जाना में तवसनियोट Night मत रखना में वे मीडिय Mittal में कि इसमें थोड़ा टाइम लगए अमसीप में आप से कर सकते एपका अगर लॉयर प्राइवरी है तो उसमें आपका EBS होगा तो EBS में भी आपका टाइम सेफ हो जाएंगे जो अपर प्राइमरी वाला है तो अपर मेरे मैच और साइन्स में भी आप बहुत टाइम सेफ कर सकते हो तो वह आप अप एटलिस 10-15 मिनिट्स आप बाकी सब्सक् टाइम का प्रेशर हो जब आपका माइंड में आएंगे ना तो कभी भी आपका मैस नहीं होगा आपसे तो इसलिए जब आपका दिमाग ठंडा रहेगा आप माइंड वह मीडिल में करोगी तो आप बहुत अच्छे से मैस कर पाओगे और एक चीज है जो आपसे जितना भी बन को अबЭर प्रेश की का डईस तो जब लास आपको 5 मिनिश का जगा जब आपको फैव मिनिट बचेंगा गाल का तो जो जो को आपको नहीं आता है न वह आपने गेस करके शित त्रिक लगाना है जो क्योंते नहीं है यूदर करना है मैं कीुक्तिपन शिक्तिमान मार्किंग बी और सी में जादा तरा रहता है जो भी कुश्शन में आप गेस करोगे तो बी और सी में जादा एंसर रहता है तो अब यह करना पहले in the mast to try करना अकर in the connection मेट अब दो चार ऊप्छन से दो इल्लिमिनेट कर पाऊओगी तो और दो option बचता है आपकी पास तो उसमें से chances ज्यादा होता है 50-50 तो आप इसको देख लेना आप कर पाओगी इसमें कोई tension नहीं है और यहाँ पर आपको MR sheet में भी आपको sign करना परता है कहा कहा आपको sign करना परता है 20-20 में आपको पेपर लेका आएंगे sign करना परेगा तो एक भी sign मत छोड़ना वह इंपलिजेटर आपको बताएंगे कहा कहा sign करना है तो आप वहाँ वहाँ sign कर दीजिए आपको यह clear हो गया बहुत क्यारफुली आपको फिल करना है फिर जब आपको question paper दिया जाएगा ना तो question paper खुलके आप अच्छे से question paper को एक बर देख लीजिए और आप शुरुआ मैं बोलता हूं आप शुरू वह child development pedagogy से शुरू कर जिए आपको upper primary हो या lower primary हो child development pedagogy पहले कीजिए जो math subject है math subject हमें सब 20 में रखना और उसमें थोरा time लाएगा इसलिए बाकी बाकी subject से थोरा थोरा time बचा के वह math में लगाना और question जो है question आप बहुत carefully read करना ऐसा मत छोजना कि जल्दी जल्दी परोंगा time नहीं ऐसा नहीं है time enough है आपके लिए आप question को अच्छे से read कीजिए linguist paper है यह सब में आपको बहुत time बच जाता है इसमें इतना time नहीं लगता है बाकी सब में इतना time नहीं लगता है अगर आपका concept के लिए रहे तो और starting में आपको जो जो आता है उसी को कीजिए बाकी को चला जाए और last में फिर उसी को revise कीजिए जो जो आता है और add the end आपको जो जो भी नहीं आता है उसको भी आप उसमें circle करके आजाए गेस लगा के तो at least कुछ न कुछ तो होगा इसमें negative marking नहीं है इसलिए आप 150 question कीजिए इसमें आपको जैसे आच्छा लागा उसकी हिसाब सब्सक्राइब से आप एक question को attempt कीजिए और hope so आपको यह सारा जी समझ में होगा thank you for watching our all the videos and आपने बहुत प्यार दिया है मुझे मैं आपका हार comments परता हूं मुझे बहुत अच्छा लगता है आपका comments परके and मैं आपको sorry बोलना चाहता हूं क्योंकि मैं कोई को subject को cover नहीं क कर पाया क्योंकि मेरा बहुत time congestion है क्योंकि मेरा workplace में भी बहुत tight schedule हो रहा है वहापे भी बहुत काम करना परता है डे डे रात रात में तो इसलिए मैं last में वीडियो नहीं बना पाया इसलिए मैं extremely sorry for that and all the best for your exams डरना नहीं nervous होना नहीं आप motivate होके जाहिए एक्जम इतना tough नहीं होता है बहुत easy होता है आप easily कर पाओगे इसको तो आप के अंदर में confidence लेके जाहिए